Iran में हमास के राजनीतिक प्रमुख इस्माइल हानियेह की हत्या का मामला अभी भी गरमाया हुआ है. ईरान और हमास ने इस हत्याकांड के पीछे इजरायल का हाथ माना है. इजरायल की इस मामले पर लगातार चुप्पी से कई सवाल खड़े होने लगे हैं.
Families wiped out in their beds and their homes, women brutally raped and murdered.
ईरानी सरजमी पर हमास के शीर्ष नेता की हत्या से ईरान भड़का हुआ है. ईरान बदले की आग में झुलस रहा है. ईरान ने आनन फानन में इजरायल को तगड़ी धमकी भी दे डाली है. ईरान ने इजरायल को सबक सिखाने और हमास नेता की हत्या का बदला लेने की चेतावनी दी है. वहीं इजरायल भी हर तरह के खतरे के लिए खुद को तैयार करने में जुटा हुआ है. इस बीच हमास के शीर्ष नेता की हत्या पर सत्तावन सदस्यीय मुस्लिम देशों का संगठन भी इस मामले में कूद गया है. इस्लामिक सहयोग संगठन यानी ओ आई सी ने ईरान में हमास के राजनीतिक प्रमुख Ismail Haniyeh की हत्या के लिए Israel को दोषी ठहराया है.
Facing a crisis that threatens to unravel decades of diplomatic efforts.
ईरान ने सऊदी अरब के जेदा शहर में ओ आई सी के मुख्यालय में विदेश मंत्रियों की एक बैठक बुलाई थी. इस दौरान यहां मौजूद राजनयिकों ने हानिये की मौत का बदला लेने की कसम खाई है. ओ आई सी की अध्यक्षता कर रहे गाम्बिया के विदेश मंत्री ने कहा कि ईरान की धरती पर एक राजनीतिक नेता की हत्या द्वारा आक्रामकता और संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता का उल्लंघन एक ऐसा कार्य है जिसे अलग करके नहीं देखा जा सकता. ये जघन्य कृत्य केवल मौजूदा तनाव को बढ़ाने का काम करता है. इससे संभावित रूप से व्यापक संघर्ष हो सकता है जिसमें पूरा इलाका शामिल हो सकता है. हानिये की हत्या फिलिस्तीनी मुद्दे को शांत नहीं करेगी बल्कि इसे और बढ़ाएगी. बैठक के बाद जारी बयान में कहा गया कि वह इस जघन्य हमले के लिए इजरायल को पूरी तरह जिम्मेदार मानता है. साथ ही इस हमले को ईरान की संप्रभुता का गंभीर उल्लंघन भी करार दिया. वहीं हानिये की हत्या पर पहली बार सऊदी अरब ने भी प्रतिक्रिया दी है. मेजबान सऊदी अरब ने भी कहा कि हानिये की हत्या ईरान की संप्रभुता का घोर उल्लंघन है. ईरान के विदेश मंत्री अली बाघेरी ने कहा कि जवाब देने की जरूरत है. वर्तमान में इजरायली शासन के हमलों और उल्लंघनों के खिलाफ संयुक्त राष्ट्र की ओर से कोई भी उचित कार्रवाई नहीं की जा रही है. ऐसे में ईरान के पास इजरायली शासन के हमलों से बचने के लिए अपने अधिकार का इस्तेमाल करने के अलावा और कोई विकल्प नहीं है. ऐसे में साफ है कि दुनिया के सत्तावन देशों ने इजरायल के खिलाफ बिगुल फूंक दिया है. ये ब्लॉक खुद को मुस्लिम दुनिया की सामूहिक आवाज बताता है, जिन्होंने ईरान के प्रतिशोध का समर्थन करते हुए इजरायल की मुश्किलें बढ़ा दी हैं. दावा है कि इस विवाद पर america पूरी टकटकी लगाए हुए है. america और अन्य पश्चिमी देश मिडिल ईस्ट के बढ़ते तनाव कम करने की कोशिशों में जुटे हैं. अमेरिकी विदेश विभाग के प्रवक्ता मैथ्यू मिलर ने कहा कि कोई ओ आई सी सदस्य वॉशिंगटन से सहमत है कि तनाव बढ़ने से क्षेत्र में जारी संकट और बढ़ेगा.
We would hope that at that O I C meeting, the same thing happens that we have been hope that we have been trying to effectuate throughout the last week, which is that all parties that have a relationship with Iran impress upon Iran, the same way that we've been impressing upon the government of Israel, um, that they shouldn't take any steps to escalate the conflict. And so obviously there are a number of countries with whom we speak who are attending that meeting, who are members of the O I C.
Um, we have heard from those countries really a broad consensus in every conversation that we have had that they share our opinion that escalation would only exacerbate the problems facing the region. And so certainly we would hope that countries at, at, at that meeting would impress that upon Iran.
बहरहाल हमास ने अब अपने नए राजनीतिक प्रमुख के नाम का ऐलान कर दिया है। याह्या सिनवार अब इस्माइल हानिये की जगह लेंगे। हमास के फैसले से अपनी मंशा साफ कर दी है कि इजरायल के खिलाफ हमास का अभियान अभी और लंबा खतरनाक चलेगा।